प्रदेश में बारिशों का दौर जारी है आने वाले दिनों में लोगों को बारिश से रहत मिलने की उमीद है इसी कड़ी में 5 सेतंबर को प्रदेश के 5 जिलों के लिए बिजली और गरजन का येलो अलर्ड जारी किया गया है इसके अलावा प्रदेश में नियुंतम तापमान भी 10 डिगरी तक पहुँच चुका है राजधानी शिमला में लगातार हो रही बारिश से तापमान में गिरावट दर्श की गई है लोगों ने सर्दियों के कपड़े निकालना शुरू कर दिया है प्रदेश के जिला कांगडा, चमबा, सोलन, सिर्मावर और शिमला के लिए बिजली और गरजन का येलो अलर्ट जारी किया गया है मौसम विग्यान केंदर शिमला सिप्राप्त जानकारी के अनुसार पांच सितंबर को प्रदेश के पांच जिलों के लिए बिजली और गर्जन का यहलो रण जारी किया गया है इसके साथ ही शिमला सोलन और सिरमौर में लगातार हो रही बारिश से तापमान में गिरावट दर्श की गई है बिलासपूर में सबसे अधिक 24.9 डिगरी सेल्सियस तापमान दर्श किया गया है वहीं हमाज़ प्रदेश में बारिशों का दोर जारी है, वीते 24 घंटों में सबसे अधिक जिला सोरन के कसौली में 90 mm बारिश दर्श की गई, वहीं जिला सोरन के धर्मपूर और कंडाघाट में 70 mm, जिला मंडी के कटोला में 70 mm, शिमला में 50 mm, बिलासपूर में 50 mm, में 40 mm, गोहर में 30 mm, पच्छाद में 30 mm, जोगिन नगर में 20 mm, रिनकजी में 20 mm, शिलारू में 20 mm, बार्थिन में 20 mm, और अन्य स्थानों में 10 mm या इससे कम बारिश रिकॉर्ड की गई